नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand नगर निकाय चुनाव अभी नहीं, अनुसूचित क्षेत्रों में आरक्षण मामला। नगर निकाय चुनाव में रोस्टर के आधार पर एकल पदों पर आरक्षण का जनजातीय परामर्शदात्री समिति ने विरोध किया है और इस निर्णय के आलोक में अब राज्य सरकार महाधिवक्ता से परामर्श लेगी। यह निर्णय लिया गया है कि नगर निकाय बिल 2021 के स्टैंडिंग कमेटी के अनुशंसा नगर निकाय की समिति जिसमें जनजातीय समुदाय का प्रतिनिधित्व हो की अनुशंसा नगर निकाय को बाध्यकारी होगी को विलोपित करने की अनुशंसा राज्य सरकार वापस लेगी। टीएसी ने विचारोपरांत उक्त प्राविधान को यथावत रखने की अनुशंसा भारत सरकार को भेजने का निर्णय लिया है। इसके साथ ही यह भी निर्णय लिया गया है कि जनजातीय हितों की रक्षा के प्रतिकूल कोई निर्णय नहीं लिया जाना चाहिए। मौसम केंद्र ने कहा है कि Jharkhand में अगले पाँच दिनों तक सुबह में कोहरा या धुंध छाया रहेगा। इसके बाद दिन में आसमान साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। इन पाँच दिनों में अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं है, लेकिन आगामी तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। इसी तरह 24 नवंबर को Ranchi का न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं 25 नवंबर को अधिकतम तापमान एक डिग्री गिरकर 26 डिग्री सेल्सियस रह सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान में भी एक डिग्री की गिरावट आने की उम्मीद है। 25 नवंबर को Ranchi का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं 26 नवंबर को तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा। भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand के चार हॉकी खिलाड़ियों का चयन। Jharkhand की बेटियों ने हॉकी के खेल में एक बार फिर अपने राज्य को गौरवान्वित किया है। बुधवार को भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand की चार खिलाड़ियों का चयन किया गया। इसमें भारतीय महिला टीम की नियमित सदस्य मिडफील्डर निकी प्रधान, तेज तराज फॉरवर्ड सलीमा टेटे और संगीता कुमारी का चयन किया गया है। इसके अलावा भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की तेज तराज फॉरवर्ड ब्यूटी डुगडुग को पहली बार भारतीय सीनियर हॉकी टीम में शामिल किया गया। भारतीय महिला हॉकी टीम 27 नवंबर से 18 दिसंबर तक स्पेन में आयोजित एफआईएच महिला हॉकी राष्ट्र कप में शामिल होगी। बता दें, Jharkhand की चार महिला हॉकी खिलाड़ियों के भारतीय टीम में चयन होने पर हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह ने कहा है कि Jharkhand के लिए बड़े ही गौरव का क्षण है। लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए ऑडिट दिवस का आयोजन। देश के नियंत्रक महालेखा परीक्षक संस्थान के ऐतिहासिक उद्गम और सुशासन में इसके योगदान तथा वर्षों से पारदर्शिता तथा जवाबदेही को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ऑडिट दिवस मनाया जा रहा है। पूरे देश में आगामी 24 नवंबर तक आयोजित ऑडिट दिवस के माध्यम से लोगों के सीएजी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और स्टेक होल्डर के बीच पारस्परिक क्रियाकलाप पर जोर दिया गया। Ranchi के डोरंडा स्थित पलास सभागार में आयोजित ऑडिट सप्ताह में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और लोक उपक्रम समिति के सभापति सरजू राय उपस्थित थे।
इस मौके पर Jharkhand राज्य के गठन के बाद महालेखाकार Jharkhand ऑफिस की उपलब्धियों को बताया गया। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन गए दिल्ली, उद्योग विभाग में करेंगे शिरकत। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन तेईस तारीख को देर शाम दिल्ली रवाना हो गए। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार दिल्ली में उद्योग विभाग के कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। दिल्ली में पहले से ही उद्योग विभाग द्वारा आयोजित कार्यक्रम में Jharkhand गैलरी में Jharkhand के उत्पादों के साथ प्रदर्शनी लगाई गई है। मुख्यमंत्री ने दोपहर तक विधानसभा में आयोजित सेमिनार में हिस्सा लिया। उसके बाद Jharkhand ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की बैठक में हिस्सा लिया और उसके बाद दिल्ली रवाना हो गए। दिल्ली जाने को लेकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेताओं से पूछे जाने पर उन्होंने कहा है कि उद्योग विभाग के कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए वह दिल्ली गए हैं। स्कूल के निदेशक पर छात्रा से छेड़छाड़ का आरोप। राजधानी Ranchi से सटे नगड़ी में एक प्राइवेट स्कूल के निदेशक पर अपने ही स्कूल की छात्रा से छेड़छाड़ का आरोप लगा है। उसके बाद प्रखंड कार्यालय परिसर में नगड़ी के जनप्रतिनिधि और स्थानीय सामाजिक कार्यकर्ताओं, दर्जनों ग्रामीणों की उपस्थिति में एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में उपस्थित सभी लोगों ने एक स्वर में घटना की निंदा की और मौके मामले में संलिप्त निदेशक को कड़ी से कड़ी सजा देने की मांग की। बैठक में लोगों ने नगरी प्रशासन को 24 घंटे के अंदर छेड़छाड़ करने वाले निदेशक को गिरफ्तार करने की चेतावनी भी दी है, अन्यथा नगरी को अनिश्चितकालीन बंद करने की बात कही गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने एनएचएम कर्मियों को दिया भरोसा। राज्य में कार्यरत सोलह हजार एनएचएम कर्मियों को उनकी नौकरी नियमित होने का आश्वासन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने दिया है। एनएचएम कर्मियों ने नियमितीकरण की मांग को लेकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मंत्री बन्ना गुप्ता ने आश्वासन देते हुए कहा है कि समिति गठन की प्रक्रिया चल रही है, जल्द ही नियमित करने को लेकर सकारात्मक पहल किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री के साथ हुई बातचीत के बाद कर्मियों ने उनका धन्यवाद भी दिया। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के आवासीय कार्यालय पर सैकड़ों की संख्या में एनएचएम के विभिन्न जिलों से आए कर्मियों ने अपने नियमितीकरण की मांग को लेकर मुलाकात की। गुमला में स्कूली बच्चों से शिक्षक ने मजदूरी करवाया। Jharkhand के गुमला जिला के चैनपुर प्रखंड अंतर्गत आरसी मध्य विद्यालय से एक मामला सामने आया है। जानकारी के मुताबिक मासूम बच्चे कलम कॉपी लेकर विद्यालय पढ़ने के लिए गए थे, किंतु वहां के शिक्षक उनसे बाल मजदूरी करवा रहे हैं। यहाँ मासूम बच्चों से शिक्षकों के द्वारा कुनाल, ईंट, बालू, मिट्टी ढुलाई पर पेशेवर मजदूरों की तरह मजदूरी कराई जा रही है। बताया जा रहा है कि यहाँ पर नया विद्यालय भवन का निर्माण हो रहा है, साथ ही जलमीनार निर्माण का भी कार्य चल रहा है, लेकिन काम के लिए मजदूरों को न बुलाकर यहाँ पढ़ने वाले छात्र छात्राओं से मजदूरी कराई जा रही है। बताया जा रहा है कि मजदूरी नहीं देनी पड़े, इसके लिए विद्यालय के शिक्षकों ने इन बच्चों को पढ़ाई कराने के बजाय ईंट, बालू व मिट्टी ढोने के काम पर लगा दिया है।
पेयजल और स्वच्छता विभाग के अभियंता पर चलेगा केस। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के दो अभियंताओं के खिलाफ केस चलाने का निर्देश दिया है। इसमें पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल पश्चिमी सिंहभूम के तत्कालीन कार्यपालक अभियंता हरेंद्र कुमार मिश्रा और पेयजल एवं स्वच्छता अवर प्रमंडल हट गम्हरिया के तत्कालीन सहायक अभियंता दीप नारायण साहा शामिल हैं। दोनों के खिलाफ पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा जिले के हट गम्हरिया थाना में एफआईआर दर्ज किया गया है। वर्तमान में मामले की जांच जारी है। खूंटी में डायन प्रथा उन्मूलन को जागरूकता रथ रवाना। डायन प्रथा उन्मूलन के उद्देश्य से समाहरणालय परिसर से उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को हरी झंडी दिखाकर जागरूकता रथ रवाना किया। साथ ही डायन प्रथा के उन्मूलन के प्रति जन जागरण को लेकर हस्ताक्षर अभियान का शुभारंभ किया। जागरूकता वाहन के जरिए डायन प्रथा उन्मूलन के संबंध में जिले के अलग अलग क्षेत्रों में प्रचार प्रसार किया जाएगा। जिले के विभिन्न ग्रामीण क्षेत्रों में हॉट बाजारों तथा बस पड़ावों में जाकर ऑडियो के माध्यम से संदेश देकर लोगों को जागरूक किया जाएगा और हस्ताक्षर अभियान चलाया जाएगा। बता दें, खूंटी जिले में 12 दिनों तक यह अभियान चलेगा। राज्य सरकार के खिलाफ कोडरमा में बीजेपी का प्रदर्शन। प्रदेश की हेमंत सरकार भ्रष्टाचार में डूबी है और राज्य हित में इस सरकार का जल्दी जाना जरूरी है। प्रदेश में जहां लूट का खेल चल रहा है, वहीं प्रदेश के मुखिया हेमंत सोरेन गद्दी बचाने में लगी हुई है। यहां कोई भी सुरक्षित नहीं है और हर जगह अव्यवस्था का आलम है। यह बात धनबाद सांसद पीएन सिंह ने कोडरमा में बुधवार को भाजपा कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन के दौरान समाहरणालय परिसर में सभा को संबोधित करते हुए कही। कोडरमा सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने भी कहा है कि जिला प्रशासन जानबूझकर लोगों को परेशान कर रहा है। उन्होंने कहा है कि चाहे ब्लू स्टोन का मामला हो या फिर ढिबरा चुनने का, यहाँ के लोगों को तंग तबाह किया जा रहा है, क्रशर उजाड़े जा रहे हैं और लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है। राज्यपाल रमेश बैस आज एक्सपो उत्सव का करेंगे उद्घाटन। झारखंड की राजधानी रांची में 24 नवंबर से एक्सपो उत्सव 2022 का आयोजन किया गया है। मोराबादी मैदान में गुरुवार को दिन में 12 बजे राज्यपाल रमेश बैस इस एक्सपो उत्सव का उद्घाटन करेंगे। पाँच दिन तक चलने वाले इस एक्सपो में देश दुनिया के कई बड़े ब्रांड शामिल हो रहे हैं। बता दें, एक्सपो उत्सव 2022 ये रांची त्यौहार का आयोजन रांची जूनियर चैम्बर की ओर से किया गया है। इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। एक्सपो उत्सव का यह सिल्वर जुबिली वर्ष है। इस साल एक्सपो में 325 स्टॉल लगेंगे। एक्सपो हर दिन सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट से रात नौ बजे तक खुला रहेगा। चैम्बर के अध्यक्ष सौरव शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बुधवार को यह जानकारी दी है।
मानव तस्करी के शिकार Jharkhand के चार बच्चे दिल्ली से रेस्क्यू। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के सार्थक प्रयास से लगातार मानव तस्करी के शिकार लड़के लड़कियों को मुक्त कराकर उनके घरों में पुनर्वास किया जा रहा है। इसी कड़ी में मानव तस्करी की शिकार Ranchi जिले के तीन लड़के और गुमला की एक लड़की को दिल्ली से मुक्त कराया गया। इस संबंध में एकीकृत पुनर्वास सह संसाधन केंद्र नई दिल्ली के नोडल ऑफिसर नचिकेता ने बताया है कि चारों बच्चे मानव तस्करी के शिकार होकर अलग अलग समय पर दिल्ली आए थे। तीन लड़कों को दिल्ली पुलिस ने रेलवे स्टेशन से रेस्क्यू कराया। वहीं गुमला जिले की एक लड़की को मानव तस्करी दिल्ली लाया था, उसे एक कोठी में घरेलू काम करने के लिए बेच दिया गया था। देवघर और हजारीबाग में बीजेपी की जन आक्रोश रैली। Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ अभियान के तहत देवघर और हजारीबाग में भाजपा ने जिला मुख्यालयों में सरकार के खिलाफ आक्रोश रैली निकाली। सभी मंडलों से आए भाजपा के कार्यकर्ता देवघर के शिवलोक परिसर में एकजुट हुए एवं भाजपा जिला अध्यक्ष सह विधायक नारायण दास के नेतृत्व में हजारों कार्यकर्ताओं ने समाहरणालय तक आक्रोश रैली में शामिल हुए। इस दौरान भ्रष्टाचार एवं राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। सभी कार्यकर्ता समाहरणालय गेट के समीप सड़क पर धरने पर बैठ गए व नारेबाजी की। इस दौरान सुरक्षा के तौर पर पुलिस की तैनाती की गई थी। कोडरमा में बीजेपी की जन आक्रोश रैली। Jharkhand की सरकार के जन विरोधी नीतियों और भ्रष्टाचार के खिलाफ भाजपा ने बुधवार को कोडरमा में जोरदार विरोध प्रदर्शन किया। इसके पूर्व पार्टी के जिला अध्यक्ष नितेश चंद्रवंशी के नेतृत्व में आक्रोश रैली निकाली गई, जिसमें काफ़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता शामिल हुए। आक्रोश रैली स्थानीय हनुमान मंदिर से होते हुए समाहरणालय पहुंचकर धरना में तब्दील हो गया। धरना को संबोधित करते हुए मुख्य वक्ता धनबाद सांसद पीएन सिन्हा ने कहा है कि राज्य में हर तरफ लूट खसोट का खेल चल रहा है। Jharkhand बंगाल बॉर्डर में स्कूल बस पलटने से तेरह बच्चे घायल। पश्चिम बंगाल के पुरुलिया स्थित बंदवान के कुचिया गांव के पास भोला पहाड़ प्राइवेट स्कूल की बस पलट जाने से तेरह बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। घायलों में अधिकांश बच्चे पहली से पांचवीं कक्षा के हैं। बच्चों को सिर और चेहरे पर चोट लगी है। वहीं बस ड्राइवर कृतिवास सिंह को दाएं पैर और सिर में चोट आई है। सभी को जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल लाया गया। वहीं पांच बच्चों को प्राथमिकी चिकित्सा के बाद टीएमएच रेफर कर दिया गया है। बस ड्राइवर कृतिवास ने बताया है कि हर दिन की तरह सुबह चालीस बच्चों को लेकर वह स्कूल की ओर जा रहे थे। उन्होंने एक्सीलेटर दबाया तो वह फंस गया। इससे बस स्पीड लगातार बढ़ने लगी। कहा है कि ब्रेक दबाया तो वह फेल कर गया।
छात्र सांसद कार्यक्रम में गिरिडीह की सभ्यता होगी पर्यवेक्षक। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस के मौके पर 24 नवंबर से छात्र सांसद का आयोजन हो रहा है। इस छात्र सांसद में Jharkhand के विभिन्न जिलों समेत प्रखंड के छात्रों का जुटान होगा। इस छात्र सांसद में ये छात्र अपनी अपनी बातों को रखेंगे। यूँ कहा जाए तो छात्र विधायक या तो फिर मंत्री के रूप में अपनी क्षेत्र की समस्याओं को लेकर पक्ष विपक्ष की भूमिका अदा करेंगी। इसको लेकर Jharkhand विधानसभा के द्वितीय छात्र सांसद में इस बार पर्यवेक्षक के रूप में बगोदर की बेटी सभ्यता भूषण, पिता डॉक्टर शशि भूषण चुनी गई हैं। इस छात्र सांसद में छात्रों द्वारा रखे विचारों को भली भांति से अवगत होगी। नगर निकाय चुनाव कुछ महीनों के लिए टला। नगर निकाय चुनाव के आयोजन को लेकर जिस प्रस्ताव पर राज्यपाल ने सहमति जताई थी, उसके अनुसार गुरुवार से नामांकन प्रक्रिया शुरू होनी थी और इसके लिए बुधवार को ही चुनाव की सूचना जारी करना पड़ता। बुधवार की देर रात तक नगर विकास विभाग ने चुनाव की सूचना जारी नहीं की थी, जिससे यह मतलब निकल रहा है कि इस प्रकरण पर स्पष्टता आने के बाद ही चुनाव की सूचना होगी। कुल मिलाकर कुछ महीनों के लिए नगर निकायों का चुनाव टलता दिख रहा है। टीएससी की बैठक में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के मंत्री सह टीएससी के उपाध्यक्ष चंपई सोरेन, विधायक सह टीएससी सदस्य स्टीफन मरांडी, दीपक दशरथ गगई, विकास कुमार मुंडा, नमन बिक्सल कोगड़ी, राजेश कच्छप, सोनाराम किस्कू, मुख्य सचिव विनय कुमार चौबे, सचिव श्रीनिवास, सचिव हिमानी पांडे सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। Jharkhand हाई कोर्ट में चार नेताओं के मामले में हुई सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत से पूर्वी मंत्री योगेंद्र साव को राहत मिली है। अदालत ने योगेंद्र साव को फरार घोषित कर कुर्की जब्ती के आदेश को निरस्त कर दिया है। हालाँकि अदालत ने योगेंद्र साव को राहत देते हुए शर्त लगाई है कि अगर योगेंद्र साव पाँच दिसंबर तक इस मामले में निचली अदालत में उपस्थित हो जाते हैं तो निचली अदालत के कुर्की जब्ती का आदेश प्रभावी नहीं होगा। निचली अदालत के आदेश के खिलाफ योगेंद्र साव की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। सुनवाई के दौरान उनके अधिवक्ता मनीष कुमार ने अदालत को बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देते समय राज्य के बाहर रहने की शर्त लगाई थी। Jharkhand में कई संगठन पुलिस निशाने पर। Jharkhand में नक्सलियों के मददगारों की कमी नहीं है। इन्हें अर्बन नक्सल के रूप में पुलिस प्रशासन देखती है और सबूत मिलते ही दबोचने में जुट जाती है। पूर्व में एनआईए के हाथों गिरफ्तार स्टेन स्वामी के बाद रामगढ़ से गिरफ्तार रुपेश कुमार सिंह पर अर्बन नक्सल होने की पुष्टि हो चुकी है। Jharkhand पुलिस की सूची में ऐसे दर्जन भर संगठन हैं जिन पर नक्सलियों के लिए काम करने, उनका प्रचार प्रसार करने, उनके लिए प्रेस मीडिया का चोला ओढ़कर मदद पहुंचाने जैसे आरोप हैं। Jharkhand पुलिस इनके विरोध व इन संगठनों से जुड़े करीब डेढ़ सौ से अधिक लोगों के विरोध सबूत जुटा रही है ताकि उनका भंडाफोड़ किया जा सके।
कोरोना में जान गंवाने वाले के परिवार को नहीं मिल रही अनुग्रह राशि। कोरोना में जान गंवाने वाले धनबाद के आश्रितों में कुछ लोगों को अनुग्रह राशि नहीं मिली है। इससे वैसे आश्रितों की उम्मीद पर पानी फिरता दिख रहा है, उनकी आस निराश में बदल रही है। पिछले दो वर्षों में कोरोना महामारी में कई लोगों की जान चली गई है। इसमें ज़्यादातर मजदूर व निम्न परिवार से संबंध रखने वाले लोग हैं। घर के मुखिया की अचानक मौत से परिवार अनाथ हो गया है। ऐसे में अनुग्रह राशि की सहायता उनके लिए काफ़ी मायने रखती है। dumka में 1312 क्विंटल चना बीज गमन मामला। पिछले साल 1312 क्विंटल चना बीज के गमन में बुधवार को कृषि निदेशक के निर्देश पर नगर थाना में मामला दर्ज हो गया है। जिला कृषि पदाधिकारी जयप्रकाश तिवारी ने एक कृषक मित्र समेत कर्मी मानिक चंद्र मंडल व श्याम सुंदर सिंह को आरोपित बनाया है। कृषक मित्र जजीज अंसारी dumka, मानिक चंद्र साहेबगंज व बीटीएम श्याम सुंदर मसलिया में कार्यरत हैं। जिले में पिछले साल टीआरएफ योजना के तहत वितरण के लिए 1312 क्विंटल चना बीज मिला था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.